तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class tenth math chapter six जो कि है triangle यानी कि त्रिभुज के सभी महत्वपूर्ण सूत्र स्टूडेंट देखेंगे। यदि स्टूडेंट आप Class 10th में हैं तो यह वीडियो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सो स्टूडेंट वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा ताकि स्टूडेंट त्रिभुज के सभी महत्वपूर्ण सूत्र को आप याद कर सकें। सबसे पहला इसमें हम देखते हैं स्टूडेंट, सबसे पहला क्या है यहाँ पे समरूप आकृतियाँ, यानी कि समरूप आकृतियाँ क्या होती हैं। समरूप आकृतियाँ में हम पहला देखते हैं, पहला क्या है यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक बड़ा वर्ग है और इसके अंदर एक छोटा वर्ग है। तो यह क्या है, यह भी आपका वर्ग है और यह भी वर्ग है। आपको देखने में समान लग रहा है, सिर्फ क्या है इसका लेंथ अधिक है और इसका लेंथ कम है। इस प्रकार से यहाँ आप दूसरा पॉइंट देख सकते हैं। दूसरे में आप देख सकते हैं दो त्रिभुज है, दो त्रिभुज भी देखने में सेम लग रहे हैं लेकिन इसका लेंथ अधिक है और इसका लेंथ कम है, लेकिन दोनों एक जैसे ही देखने में आपको लग रहे हैं। इसी प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं सर्कल, सर्कल भी एक हमारा बड़ा है, उसके अंदर एक छोटा वाला सर्कल है। तो दोनों सर्कल देखने में एक जैसे लग रहे हैं लेकिन इसकी परिधि बड़ी है और इस वाले की परिधि छोटी है, तो सिर्फ यही फर्क है। यानी कि इसका मतलब, कहने का मतलब क्या है, समरूप आकृतियां क्या होती हैं। समरूप आकृतियां वे आकृतियां होती हैं जो देखने में एक समान लगती हैं, उनका लेंथ कम या ज़्यादा हो सकता है। अब हम स्टूडेंट आगे देखते हैं जो कि यह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। त्रिभुज के समरूप होने की शर्त, यानी कोई भी हमें दो त्रिभुज दे दिया गया है, उसके समरूप होने की शर्त कौन कौन सी होती हैं यह हमें बताना है। तो यहाँ पे स्टूडेंट आप देखेंगे एक त्रिभुज है हमारा ए बी सी और दूसरा त्रिभुज क्या है पी क्यू आर। तो पहला शर्त यहाँ पे क्या है आप देख सकते हैं, तीनों संगत कोण आपस में बराबर हो। इसके कहने का मतलब क्या है कि यह जो कोण ए है कोण पी के बराबर हो, कोण बी कोण क्यू के बराबर हो, कोण सी कोण आर के बराबर हो, यानी दोनों त्रिभुज के संगत कोण तीनों आपस में बराबर हो। जैसे कि यहाँ पे लिखा गया है कोण ए बराबर कोण पी है, कोण ए बराबर कोण पी और कोण बी बराबर कोण क्यू है। इसी प्रकार से कोण सी बराबर कोण आर है यहाँ पे। तब त्रिभुज ए बी सी समरूप हो जाएगा त्रिभुज पी क्यू आर के। तो इस प्रकार से आप प्रूफ कर देंगे। दूसरा कंडीशन आप देख सकते हैं क्या है, तीनों भुजा का अनुपात आपस में बराबर हो, यानी कि तीनों भुजा का अनुपात आपस में बराबर होना चाहिए। जैसे कि स्टूडेंट यहाँ पे आप देख रहे हैं यह हमारी क्या है त्रिभुज ए बी सी और यहाँ पे त्रिभुज पी क्यू आर। त्रिभुज ए बी सी की भुजा ए बी अपान में पी क्यू यह बराबर होना चाहिए, ए सी अपान में पी आर के बराबर होना चाहिए और यह भी हमारा बराबर होना चाहिए बी सी अपान में क्यू आर के बराबर होना चाहिए। इसके कहने का मतलब क्या है, जो दोनों त्रिभुज हैं दोनों त्रिभुज के भुजा का अनुपात आपस में बराबर होना चाहिए, तब हमारा क्या हो जाएगा त्रिभुज ए बी सी समरूप हो जाएगा त्रिभुज पी क्यू आर के। तो इस प्रकार से हमने देखा। अब हम देखते हैं तीसरी कौन सी कंडीशन है। तीसरी कंडीशन भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तीसरी कंडीशन यही वाली कंडीशन है कि दो भुजा का अनुपात व एक कोण आपस में बराबर हो। तो दो भुजा कोई भी हो सकता है, दो भुजा का अनुपात। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं या तो ए बी बटे पी क्यू हो जाए, यह आपकी एक भुजा का अनुपात हो गया। और दूसरा क्या, बी सी अपान में क्यू आर हो जाए, यानी दो भुजा का अनुपात बराबर हो और एक कोण बराबर हो। दोनों कोण में से कोई एक भी कोण बराबर हो, यानी कि कोण कोई भी आपका बराबर होना चाहिए, लेकिन एक कोण बराबर होना चाहिए और दो कोई भुजा का अनुपात आपस में बराबर होना चाहिए। तो इस प्रकार से आपने देखा तो आपने क्या बोल देंगे, त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के, इस प्रकार से आप दर्शा देंगे। अब हम स्टूडेंट आगे देखते हैं जो कि आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, त्रिभुजों के सर्वांगसम होने की शर्त। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक त्रिभुज आपको दिया गया है ए बी सी और एक त्रिभुज है पी क्यू आर। त्रिभुजों के सर्वांगसम होने की शर्त देखेंगे कि कौन कौन सी शर्त है जिससे हम बोल सकते हैं कि दो त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है। पहला क्या है, तीनों संगत भुजा आपस में बराबर होनी चाहिए। तो इसके कहने का मतलब क्या है, ए बी हमारा पी क्यू के बराबर होना चाहिए और बी सी क्यू आर के बराबर होना चाहिए, ए सी पी आर के बराबर होना चाहिए, यानी कि तीनों संगत भुजा आपस में बराबर होना चाहिए। जैसे कि आपने यहाँ पर देखा ए बी हमारा किसके बराबर है, पी क्यू के बराबर, और बी सी हमारा क्यू आर के बराबर है और ए सी हमारा पी आर के इस प्रकार से बराबर है। अब दूसरा हम देखेंगे, दूसरा कंडीशन इसमें क्या दिया गया है, भुजा कोण भुजा। इसके कहने का मतलब क्या है, दो भुजा, दो भुजा व एक कोण आपस में बराबर होने चाहिए। तो दो भुजा कोई भी हो सकती है तीन भुजा में से, तो ए बी पी क्यू के मान लीजिए बराबर है, उसके बाद बी सी क्यू आर के बराबर है, यानी कि ए बी हमारा पी क्यू के बराबर है और बी सी हमारा बी सी हमारा क्यू आर के बराबर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और जो कोण सी है, यह कोण आर और कोण सी दोनों आपस में यहाँ पे बराबर हैं, तो हम क्या बोल देंगे, त्रिभुज जो है हमारा सर्वांगसम है। और तीसरा कंडीशन आप देख सकते हैं, तीसरा कंडीशन कौन सी है, कोण भुजा कोण। इसके कहने का मतलब क्या है, दो कोण और एक भुजा आपस में बराबर होनी चाहिए। तो कोई दो कोण आपस में बराबर हो, जैसे कोण ए यहाँ पे कोण पी के बराबर है, कोण ए कोण पी के बराबर है, उसके बाद भुजा हमारी क्या है, बी सी क्यू आर के बराबर है, यानी भुजा बी सी क्यू आर के बराबर है। उसके बाद जो तीसरा है कोण सी कोण आर के बराबर है, तो कोण सी कोण आर के बराबर है, यहाँ पे आपने देख लिया। तो इस प्रकार से आपने बता देंगे कि यह त्रिभुज हमारा क्या है, सर्वांगसम है। अब हम स्टूडेंट आगे एक थ्योरम देखते हैं जो कि यह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। वह थ्योरम कौन सी है, थेल्स प्रमेय। स्टूडेंट थेल्स प्रमेय यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप ध्यान लगा के अच्छे से पढ़िएगा और इजीली याद कर लीजिएगा, बहुत ही ईजी है। थेल्स प्रमेय का स्टेटमेंट क्या कहता है, किसी त्रिभुज में किसी भुजा के समांतर खींची गई रेखा शेष दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। आइए अब हम त्रिभुज के माध्यम से समझते हैं कि थेल्स प्रमेय हमारा क्या कह रहा है। थेल्स प्रमेय के अनुसार स्टूडेंट, किसी त्रिभुज में किसी भुजा के समांतर खींची गई रेखा शेष दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। तो यहाँ पे समझते हैं, एक त्रिभुज है हमारा ए बी सी, यह आपका त्रिभुज है। यह जो भुजा बी सी है, बी सी हमारा डी ई के समांतर है। इस प्रमेय क्या कहता है कि यह रेखा शेष दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करेगी। तो यहाँ पे स्टूडेंट मान लीजिए यदि आपको किसी क्वेश्चन में दिया गया है त्रिभुज ए बी सी में बी सी पैरेलल है यानी समांतर है डी ई के। तो आप क्या करेंगे, थेल्स प्रमेय के अनुसार यह लगा सकते हैं कि ए डी अपान में डी बी बराबर होगा ए ई अपान में ई सी के बराबर होगा। जैसे कि यहाँ पे आपने देखा ए डी अपान में डी बी बराबर होगा ए ई अपान में ई सी के बराबर होगा। तो थेल्स प्रमेय के अनुसार स्टूडेंट किसी भी त्रिभुज में किसी भुजा के समांतर खींची गई रेखा से दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। यही आपका है थेल्स प्रमेय, जो कि सबसे इजी है। हम स्टूडेंट आगे देखते हैं, जो कि यह भी आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पाइथागोरस प्रमेय। यानी पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, तो पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार किसी समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। आइए इसको हम त्रिभुज की सहायता से समझते हैं। यहाँ पे स्टूडेंट देख सकते हैं एक त्रिभुज दिया गया है, ए बी सी त्रिभुज दिया गया है, जिसका कि कोण बी कितना है, नब्बे अंश दिया गया है, और सी जो है मान लेते हैं थीटा है। तो स्टूडेंट नब्बे अंश के सामने वाली जो भुजा होती है वह कर्ण होती है, और थीटा के जो सामने वाली भुजा होती है वह हमेशा लंब होती है, और थीटा जिस पे स्थित होता है यह हमारा क्या होता है, आधार होता है। तो यहाँ पे कर्ण आधार लंब हमने लिखा हुआ है। तो स्टूडेंट पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार यही है कि किसी भी समकोण त्रिभुज में, यानी कि एक यहाँ पे यह जो कोण बी है, कोण बी हमारा क्या है, समकोण है, तो यह त्रिभुज हमारा क्या हो गया, समकोण त्रिभुज हो गया। किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। इसका मतलब क्या है, कर्ण का वर्ग यहाँ पे शेष दो भुजा यानी लंब और आधार के वर्ग के योग के बराबर होता है, यानी कि कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। इसकी सहायता से दो आप और फार्मूले बना सकते हैं। तो इस प्रकार से आपने देखा पाइथागोरस प्रमेय। अब हम स्टूडेंट देखते हैं, कुछ फार्मूले देख लेते हैं। त्रिभुज का क्षेत्रफल, यदि हमें आधार और ऊंचाई दिया गया हो तो हम त्रिभुज का क्षेत्रफल किस फार्मूले से ज्ञात करेंगे, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बट्टे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। और अगला जो फार्मूला है क्या है, किसी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। सबसे पहले हम जानेंगे समबाहु त्रिभुज क्या होता है। समबाहु त्रिभुज वे त्रिभुज होते हैं जिनकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर हैं। जैसे कि यहाँ त्रिभुज है हमारा ए बी सी, तो इसका A B B C A C तीनों भुजा आपस में बराबर हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं किसी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, under root three by four into भुजा का स्क्वायर कर देंगे तो किसी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात हो जाएगा। अब समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई मतलब कि यहाँ पे ए से लेकर के डी तक की ऊंचाई कितनी होगी, यानी दूरी कितनी होगी, तो under root three by two into भुजा, यह हमारी क्या होती है, समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई होती है। तो इस प्रकार से स्टूडेंट आपने कक्षा दसवीं गणित अध्याय छः जो कि है त्रिभुज के सभी इंपॉर्टेंट फार्मूलों को देखा। सो स्टूडेंट यदि आपको इसका पीडीएफ नोट्स चाहिए तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जहां से जाके आप इसका पीडीएफ नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। स्टूडेंट वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर ना हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहें।